शाम के नाश्ते के लिए जब कुछ समझ में ना आए तो बस ये वाली रेसिपी ट्राई कर लीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। और ये रेसिपी मैंने बनाई है लंच में बची हुई रोटियों से। तो इन रोटियों से मैंने बना दिया एक बढ़िया सा चीज़ी गार्लिक ब्रेड। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने 2 रोटियां ली और इसके ऊपर चीज़ क्यूब्स और चिली फ्लेक्स को डाल करके इसको अच्छी तरह से रोल कर दिया। तो अब इसके लिए हम बनाएंगे एक बहुत ही मज़ेदार स्पाइसी पेस्ट। तो इसके लिए मैंने लिया butter, garlic, mix herbs, coriander leaves और इन सबको डाल करके बहुत ही अच्छा सा एक पेस्ट बनाएंगे। और पेस्ट बनाने के बाद जो हमने रोल्स तैयार किए हैं उसके ऊपर चारों तरफ से इसको लगा देना है। और लगाने के बाद अब बारी आती है कुक करने की। तो इसको मैंने कुक किया है एयर फ्रायर में। एयर फ्रायर में 180 डिग्री सेल्सियस पे 10 मिनट के लिए इसको कुक करेंगे। और कुक करने के बाद ये कुछ ऐसा बनकर निकला जो बहुत ही देखने में बहुत ही क्रिस्पी और यम्मी लग रहा था। तो इस तरह से बचे हुए रोटी से मैंने एक बढ़िया सा snacks बनाया जो सबको बहुत पसंद आया। तो इस तरह से आप ये रेसिपी एक बार जो घर में अगर बची रोटियां हैं तो इससे आप एक बार रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। I hope कि आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video.